दोस्तों स्वागत है आप सबका papa construction में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे dhubri-phulbari bridge के बारे में। दोस्तों एल एंड टी एक और हिस्ट्री क्रिएट करने वाला है। बांग्लादेश बॉर्डर के पास असम और मेघालय के बीच इंडिया का सबसे बड़ा ब्रिज यानी कि लगभग 19 किलोमीटर के ब्रिज का कंस्ट्रक्शन एल एंड टी के द्वारा किया जा रहा है। इस ब्रिज के बनने के बाद नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में बेहतर कनेक्टिविटी के साथ-साथ ट्रेड एंड टूरिज्म भी बूस्ट होगा। ये ब्रिज कैसा होगा, अभी तक कितना काम हुआ है, कब तक ये बनकर तैयार होगा और इसके बनने के बाद नॉर्थ ईस्ट के कनेक्टिविटी में क्या-क्या इम्प्रूवमेंट होगा, इस वीडियो में हम लोग सब कुछ डिटेल्स में जानेंगे। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। साथ ही अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों हमारे देश का नॉर्थ ईस्ट एरिया काफ़ी खूबसूरत एवं मनमोहक है। वहाँ टूरिज्म के साथ-साथ ट्रेड यानी कि बिजनेस के भी काफ़ी स्कोप हैं और इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है बेहतर कनेक्टिविटी की।
होने तक
नॉर्थ ईस्ट का एरिया आज भी काफ़ी पीछे है बाकी देश से डेवलपमेंट और कनेक्टिविटी के मामले में, लेकिन अब वहाँ भी मास लेवल पर डेवलपमेंट हो रहा है।
बंद सोलह विशेष
इसकी शुरुआत तो यूपीए गवर्नमेंट से ही हो गई थी, लेकिन एनडीए गवर्नमेंट में और भी ज़्यादा स्पीड से डेवलपमेंट हो रहा है।
जीवन।
लास्ट वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि केवल असम में ही सेवन एयरपोर्ट फंक्शनल हो गया है। असम ही नहीं, नॉर्थ ईस्ट के सभी स्टेट्स में एयर कनेक्टिविटी के साथ-साथ रेलवे एंड हाईवे कनेक्टिविटी पर भी जोर दिया जा रहा है। नॉर्थ ईस्ट के सभी स्टेट्स के कैपिटल तक 2023 तक रेलवे की कनेक्टिविटी हो जाएगी। पिछले कुछ सालों में ढोला सदिया और बोगीबिल जैसे ब्रिज के बनने से नॉर्थ ईस्ट के कनेक्टिविटी में काफ़ी सुधार हुआ है। साथ ही चाइना के बॉर्डर एरिया में भी रोड्स एंड हाईवे का नेटवर्क डेवलप किया जा रहा है। बांग्लादेश के साथ भी रेलवे एंड रोड कनेक्टिविटी को मजबूत किया जा रहा है। Akhaura Agartala rail line project से बांग्लादेश से डायरेक्ट रेल कनेक्टिविटी हो जाएगी और इंडिया का सबसे लंबा ब्रिज यानी कि dhubri-phulbari bridge जो कि लगभग 19 किलोमीटर लंबा होगा, बांग्लादेश के बॉर्डर के पास ही ब्रह्मपुत्रा रिवर पर असम और मेघालय के बीच बन रहा है। ये ब्रिज Dhubri जो कि असम में है और फुलबारी जो कि मेघालय में है के बीच बन रहा है। इस ब्रिज के बनने से असम के साथ मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय के बीच थर्ड अल्टरनेटिव कनेक्टिविटी हो जाएगी और Dhubri एंड फुलबारी के बीच का डिस्टेंस 250 किलोमीटर से घटकर मात्र 19 किलोमीटर हो जाएगा, जिससे समय एवं ईंधन दोनों की बचत होगी। वर्तमान में इंडिया का सबसे लंबा ब्रिज है dhola sadiya bridge, जिसे हम लोग भूपेन हजारिका सेतु के नाम से भी जानते हैं और इस ब्रिज की लेंथ है 9.15 किलोमीटर, जबकि dhubri-phulbari bridge की लेंथ होगी 19.3 किलोमीटर। यानी कि dhubri-phulbari bridge बनने के बाद वर्तमान में जो इंडिया की सबसे लंबी ब्रिज है उसके डबल से भी ज़्यादा लेंथ की होगी।
Dhubri Phulbari bridge का कंस्ट्रक्शन एल के द्वारा किया जा रहा है और इस ब्रिज की एग्जैक्ट लेंथ होगी 19.282 किलोमीटर और इस ब्रिज का एस्टिमेटेड बजट है 5000 करोड़ रुपए। 26 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में यूनियन कैबिनेट से इस ब्रिज के कंस्ट्रक्शन के लिए अप्रूवल मिला था और 17 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस ब्रिज का शिलान्यास किया गया था। एल के द्वारा इस ब्रिज का कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। कोविड के कारण अभी काम थोड़ा स्लो है। इस ब्रिज के कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ फुटेज को यहाँ पर देख लीजिए। 2026 तक इस ब्रिज को कंप्लीट करने का टारगेट है। Dhubri Phulbari bridge four lane का होगा और इस ब्रिज पर 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गाड़ियां चलेंगी। साथ ही ये ब्रिज अर्थक्वेक रेजिस्टेंट होगा। इस ब्रिज पर सोलर ग्रिड से लाइटिंग होगी। इस ब्रिज में इमरजेंसी एंड फ्लड मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम बनेगा। साथ ही 24 फोर इंटू सेवन सीसीटीवी कैमरा सहित सेफ्टी के सारे फीचर्स होंगे इस ब्रिज में। 2026 में इस ब्रिज को कंप्लीट होने के बाद नॉर्थ ईस्ट में कनेक्टिविटी में तो सुधार होगा ही, साथ ही बांग्लादेश और भूटान जाना भी काफ़ी आसान हो जाएगा। साथ ही नॉर्थ ईस्ट में टूरिज्म एंड ट्रेड के साथ साथ education, health care and employment में भी काफ़ी सुधार होगा। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से रिलेटेड कई सारे प्रोजेक्ट पर अभी काम चल रहा है। अगर आप इसमें से किसी प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं या किसी प्रोजेक्ट का लेटेस्ट कंस्ट्रक्शन अपडेट जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताइए। साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।